जय शिरीरण आज का ये वीडियो Sonata Multifunction Watch को लेके है Sonata में New Collections लाँच की गई है इसमें Chronograph, Date, Date Premium में Multifunction Watch कई नई आर्टिकल्स लाँच की गई है सबसे बहतरीन जो इस वाँच की बात है वो है इसकी प्राइस इस प्राइस एंज में आपको कोई भी बहतरी ब्रैंड में आर्टिकल देखने को नहीं मिलेगा वो भी मल्टि फंक्शन है 3495 की प्राइज रेंज में इस वाच को लॉंच किया गया और जैसे इसकी लुक जैसे इसकी क्वालिटी जैसे इसकी प्रीमियम फील है वैसे आर्टिकल आपको टाइटन में आठ नहुजार से प्रॉक्सिमेट की रेंज में देखने को मिल जा तो करते हैं इस वाच की अन्बॉक्सिंग इससे पहले जो सुनाटा की बॉक्सिद आते थे वह गत्ते में आते थे राउंड में और दूसरे प्लास्टिक में आते थे लेकिन अभी जो बॉक्स आई है यह मैटल की बोडी में डिजाइन किये गये हैं और क्वालिटी भी काफी अच्छी देखने को मिल रही है वाच का आर्टिकल नमबर आपके रूप रूप सर्फ डबल सावन फॉर सिक्स एननम जिरो वान यानि की ब्लैक मैटल जीरो वन डायल नमबर होता है और डबल सावन फॉर सिक्स आर्टिकल नमबर है MRP 3495 है एंड मनफेक्टरिंग 5th 2024 बॉक्स को ओपन करते हैं वाच के फ़स्ट लुक आपके रूप रूप है ब्लैक मैटल में ओवराल ब्लैक कलर है और ओवराल जो कलर है इसका वह आपको ग्लोसी फिनिश में देखने को मिल रहा है सिर्फ वो सिर्फ चेन में जो सेंटर प डिजाइन में बनाया गया है 42 mm इसका केस साइज है 20 mm इसका चेन का साइज है चेन के जगह आप स्ट्रैप एड़न करना चाहते हैं स्ट्रैप एड़न कर सकते हैं मर्टी फीचर इंटरन पोश्चर में आपको यहां पर 24 आप सेटिंग देखने को मेरी है यह देखने को मेरी है अब पुश बटन जो दिया गया डाउन पुश बटन से आप देख सकते हैं डाउन पुश बटन से आप डेट फीचर को सेट आउट कर सकते हैं और सेंटर क्राउन के मादें से आपने टाइम कंफिग्रेशन करनी है जैसे जैसे आप टाइम की मूवमेंट करेंगे आपको यहां पर 24 आज़ वाला नीडल है वो भी मूव हो मिल रहा है इंटर्नल डायल का सिल्वर के साथ आपको मैचिंग देखने को मिल जाते हैं और इसमें आपको जो इंटर्नल नीडल्स या इंडेक्स है उसमें कुछ भी ग्लो आप देखने को नहीं मिल रहा है जादिन नहीं है मिर्ड की बात करें तो फलाइट मिर्र मिर्ल गलास है सक्रैच चिस कम पढ़ते हैं लेकिन सक्राइच लैस नहीं है केस के कलर की बात जैसे मैंने बताए आपको कि प्रीमیम केश कलर है ओवराथ टर्व प्रमार consec में हैं डियान दे तो बैक पे आपको टाटा प्रोटक्ट लिखा देखने को मिल जाता है सुनाटा का स्टेइनलेस टील बैक कवर है वाटर सिस्टरें थर्टी मेटर तक है इसमें और नंबर यूनीक कोड देखने को मिल जाता है तो यह बहुत जो है बाकि सब chrome है यानि कि heavy chrome material है इतनी जल्दी आपको केस चेन स्टेन लेरीis तो अगर आपको हैवी स्वेटिंग का इशू है तो हैवी स्वेटिंग में आपको टाइम टू टाइम इसे क्लीन करना ज़रूरी है कोटन के कप्रे के साथ या रुमाल के साथ तो आपकी वाच की लाइफ बनी रहेगी आधर आपको फिर एक टाइम ऐसा आजाएगा कि यहां स से आपको देखने को मिलेगा थोड़े थोड़े केस खराब होने के तो उससे अगर बच रहा है तो आपको टाइम टू टाइम में से क्लीन करना होगा ओवराल देखा जाए तो अच्छा है क्योंकि जितनी इसकी प्राइज है उसनी रेंज में आपको स्टेनलेस टील के जो है टाइटन सोनाटा या पिर कोई और ब्रैंड में भी लगा लिजिए तो केस स्टेनलेस टील में नहीं देखने को मिलेगा चेन और जो बैक कबर होता है तो आलमो़स सभी वोचिछी में स्टेनलेस टील ही होता जो जो ब्रैंडेड होती है बोच साइड से पुछ लोग का में एड रून किया या नि स्म environment कि वियर अप में भी एक अच्छी लुक्त देखने को मिल जाती है लेकिन जैसे कि 20 praise में हैं के इस इसमाल किया गया तो यह वो रूट लेड़िस भी बहा है तो वो वाटर एंटी केस में आपको कंपनी एंड से कंफर्म करना होता है कि अगर आपका जैसे नॉर्मल स्वेटिंग के कारण या फिर बारिश के कारण पानी का कोई इशू आया हो तो वह तो इशू रिजू किया जा सकता है अगर आपने हैवी यूजिस की हो तो कंपनी एंड से कंफर्म चेक हो जाता है और उस केस में आपको इसके चार्जिस पेक करने होते हैं तो वोच कैसी लगी जुरूर बताना आज के लिए तना ही धन्यवाज जैशिराम च्छैपार्स पंद्यमातर